हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत pkt educational update चैनल में। और स्टूडेंट्स, सप्लीमेंट्री परीक्षा को लेकर, पूरक परीक्षा को लेकर कक्षा 10वीं और 12वीं में कैसी तैयारी करना है, पेपर कैसा आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो यहाँ पर मैं आप लोगों को रियल फैक्ट न्यूज़ के साथ बता रहा हूँ। गुमराह मत होइए दूसरे कुछ वीडियो देखकर, क्योंकि आपके लाइफ का सवाल है। यहाँ पर आपको पूरक आई है तो पास होना ज़रूरी है। तो पूरी सही जानकारी आपको इस वीडियो पर, इस चैनल पर यहाँ पर मिलेगी। तो पूरे वीडियो को बिना स्किप किए आप लोग ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आप लोग पूरा वीडियो देखते नहीं, फिर बहुत सी बातें पूछते हैं तो मैं जवाब नहीं दे पाता हूँ, क्योंकि पूरी वीडियो में ऑलरेडी मैं बता चुका होता हूँ। तो सभी से रिक्वेस्ट है कि पूरा वीडियो देखिए, और जो चैनल पर पहली बार आए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वे सब्सक्राइब करके जरूर इस चैनल को रख लीजिएगा। आप बहुत से चैनल देखते होंगे, परंतु इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि हमेशा रियल फैक्ट न्यूज़ आती है। मैं भी टीचर हूं तो सही जानकारी ही आप लोगों को दूंगा और सही जानकारी दूंगा, किसी प्रकार का गुमराह करने की कोशिश मैं आप लोगों को नहीं करूंगा, जो सही है वो ही बताऊंगा। तो यहाँ पर पहले तो स्टूडेंट्स हम देख लें कि हायर सेकेंडरी जो कक्षा 12वीं के स्टूडेंट्स हैं उनको केवल एक विषय में ही पूरक की पात्रता है। यदि वो एक से ज़्यादा विषय में फेल हैं, इसका मतलब वो फेल हैं, तो केवल एक विषय में उनको सप्लीमेंट्री मिली है, उसका परीक्षा फॉर्म जो है वो भरना स्टार्ट हो रहा है। मैंने उस पर वीडियो बनाया, आप लोग देख सकते हैं वीडियो लिस्ट में। वहीं हाई स्कूल में दो विषयों में अनुत्तीर्ण छात्रों को पूरक की पात्रता है, दो विषय में वो सप्लीमेंट्री की परीक्षा दे सकते हैं। एक विषय हैश जो लगा उनको बेस्ट ऑफ फाइव में हट गया, उसमें फेल भी हैं तो वो पास माने जाएंगे। तो पांच विषय में पास हैं तो पास हैं, और पांच विषय में यदि उनको सप्लीमेंट्री है किसी दो विषय में तो वो उसका पेपर देना रहेगा उनको। हायर सेकेंडरी के समस्त विषयों की पूरक परीक्षा जो है वो 8 जून को है, एक ही दिन में सभी विषय की हो जाएगी, क्योंकि एक ही विषय में सप्लीमेंट्री है। और हाई स्कूल की परीक्षा 10 जून से 20 जून के बीच रहेगी, प्रातः 8 से 11 बजे आपका टाइम रहेगा, परीक्षा केंद्रों पर संपन्न होगी। क्या क्या पूरी डिटेल हम यहाँ पर देखते हैं, वीडियो में बने रहिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए। और पहले तो मैं स्टूडेंट बता दूं कि सप्लीमेंट्री आई है तो घबराइए मत, आपको एक मौका मिला है आगे परीक्षा पास करने का, साल बचाने का। सप्लीमेंट्री से कोई फ़र्क नहीं पड़ना, स्टार जरूर बना रहता है मार्कशीट पर, उसके परसेंटेज पर काउंट होंगे। आगे आप कहीं भी कॉलेज में या स्कूल में आप सप्लीमेंट्री की मार्कशीट लगाते हैं तो परसेंटेज आपके उसके माने जाते हैं, स्टार से कोई फ़र्क नहीं पड़ता ऐसा। और आगे नौकरी में भी आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो सप्लीमेंट्री परीक्षा देना कोई बुरा नहीं है, यदि सप्लीमेंट्री आई है तो भी आप घबराइए नहीं, आराम से उसकी तैयारी करिए और परीक्षा दीजिए। अब कक्षा 10वीं का जो ब्लूप्रिंट है उसमें सभी विषय के पेपर जो है 75 नंबर के ही रहेंगे, पासिंग मार्क्स 25 नंबर है। कक्षा 12वीं में भी ब्लूप्रिंट वही रहेगा जो अभी वार्षिक परीक्षा का था, सभी विषय 80 नंबर के रहेंगे, प्रैक्टिकल विषय को छोड़कर पासिंग मार्क्स यहाँ पर 26 है, पर जिसमें प्रैक्टिकल है उसमें 70 नंबर का पेपर है और पासिंग मार्क्स 23 हैं। और यहाँ पर ब्लूप्रिंट क्या रहेगा तो वही रहेगा जो अभी आपका पेपर हुआ था वार्षिक परीक्षा का, वही 30 नंबर के ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो कक्षा 10वीं में आएंगे, 12वीं में 32 के, और जो प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट हैं उसमें 40% जिस तरह आए थे वही आपके रहेंगे। तो पासिंग मार्क्स तो यदि आपको लाना है तो केवल वस्तुनिष्ठ प्रश्न करके ही आप पास हो सकते हैं, तो उसकी भी अच्छे से तैयारी कर लीजिए। बुक में जो समरी आती है पीछे, जो याद करने योग्य बातें, उनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अभी एक महीने का टाइम है, आपको अच्छे से तैयारी हो जाएगी, साल बच जाएगा और परसेंटेज भी आपके यदि अच्छे नंबर आप इन सब्जेक्ट में ले आते हैं तो परसेंट भी इंक्रीज होंगे जो काम आएंगे आपको। नई मार्कशीट आएगी तो परसेंटेज बढ़ के ही आना है। बहुत सा सवाल रहता है स्टूडेंट्स का, मुझसे पूछ भी रहे हैं कि क्या सप्लीमेंट्री परीक्षा का प्रश्न पत्र सरल आता है। तो स्टूडेंट्स, ईमानदारी से मैं आप लोगों को बता दूं कि वो समय गया जब जो सप्लीमेंट्री परीक्षा का पेपर आता था वो वार्षिक परीक्षा का पेपर जो है वो आधा दे देते थे, फिफ्टी परसेंट, और बच्चों को पास कर दिया करते थे। अब ऐसा नहीं है, बहुत सालों से ये सिस्टम जो अब MP board ने बदल दिया। अब सप्लीमेंट्री परीक्षा का पेपर भी नया आएगा और इसमें भी जो है वो सभी बुक से ही पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट आएगा। थोड़ा सा स्तर यहाँ पे थर्टी परसेंट जो है वो सरल रहेगा ताकि आप लोग पास हो सकें। ऑब्जेक्टिव का स्तर भी सरल रहेगा, पर प्रश्न पत्र जो है वो पहले ही छपकर तैयार हो जाता है, तो गलत फहमी में ना रहें कि बहुत सरल आ जाएगा और बिना तैयारी के आप पास हो जाएंगे। तो आप लोग के पास एक महीने हैं, साल भर आपने पढ़ाई की है, जो कमी रह गई है ब्लूप्रिंट रखिए, अभी का वार्षिक प्रश्न पत्र को भी आप लोग सामने रखिए और उसके हिसाब से तैयारी करिए। ज़्यादा नहीं आप कर पा रहे हैं तो कुछ यूनिट को जो है आप तैयार कर लीजिए, ऑब्जेक्टिव पूरे अच्छे से पढ़ लीजिएगा, बुक में से ही आए हैं एन सी ई आर टी से, तो उसी से जो समरी है जो पीछे रहते हैं उसमें से अच्छे से बुक के अंदर से केवल जो है क्वेश्चंस याद कर लीजिएगा। मैंने भी कक्षा दसवीं बारहवीं के कुछ सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट दिए हैं, उसमें से काफ़ी कुछ आया था, तो वो भी आप लोग उसको देख लीजिएगा। बाकी जो है बुक से पढ़कर ऑब्जेक्टिव यदि आप क्लियर कर लेते हैं तो पास हो जाएंगे, बाकी छोड़ के कुछ नहीं आना है परीक्षा में। पूरा पेपर ज़रूर अटेंड करके आना है, क्योंकि कई बार टीचर जो है वो कॉपी चेक करते समय ये देखते हैं कि हमको स्टूडेंट्स को एक दो नंबर रह रहे हैं तो पास करना है, पर आप लोग उनको मौका नहीं देते हैं और खाली कॉपी छोड़ के आएंगे तो कोई टीचर जो है वो पास नहीं कर पाएगा। तो मन से लिखिए, उससे रिलेटेड लिख के आ जाइएगा, पर छोड़ के नहीं आना यदि आपको पास होना है तो। छोड़ा तो आप लोग फिर गए। तो पेपर जो है वो सरल थोड़ा सा आएगा, पर एकदम आप ये समझ लें कि बिल्कुल सरल आ जाएगा और पास करने के लिए, तो ये गलतफहमी में नहीं रहना है। हर साल सप्लीमेंट्री का पेपर भी स्टैंडर्ड आता है, आप लोग जो बुक है उससे अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लीजिएगा, क्योंकि इतना बहुत ज़्यादा टफ जो नहीं आना है, तो आप लोग सब पास हो जाएंगे ऐसा भी नहीं है। जो तैयारी करके जाएगा, जो लिख के आएगा वही पास हो पाएगा, क्योंकि ये रुक जाना नहीं के एग्ज़ाम नहीं है। MP board के जो है वो सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम है और MP board के ये वो राज्य ओपन के एग्ज़ाम होते हैं, रुक जाना नहीं। तो यहाँ गलतफहमी में नहीं रहना, अच्छे से पढ़ाई करिएगा तभी आप पास हो जाएंगे। कुछ यूनिट तैयार कर लीजिए अच्छे से, जिससे आप लोगों को सहूलियत रहे और आप लोग पासिंग मार्क्स कर लें। और मैं चाहूँगा कि आप लोग अच्छी तैयारी कर लें एक महीने में, क्योंकि जो दो सब्जेक्ट या एक सब्जेक्ट में सप्ली है तो अभी काफ़ी टाइम है, आप लोग उन पे दे सकते हैं टाइम और अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। ग्रेस जो है वो सप्लीमेंट्री एग्जाम में नहीं मिलता है, तो इसमें मत रहिएगा कि हमको कम नंबर आएंगे तो ग्रेस मिल के पास कर दिया जाएगा। हाँ, काफ़ी थोड़ा सा चेक होने में सिंपैथी के साथ चेक होती है स्टूडेंट्स की, तो पूरा पेपर जो अटेंड करके आएंगे तो ऑटोमेटिकली आपको नंबर दे के पास कर दिया जाएगा, इसलिए छोड़ के कुछ नहीं आना, ये ध्यान रखिएगा। परीक्षा की तैयारी का बता ही दिया है, परीक्षा बोध, परीक्षा अध्ययन, प्रबोध ये सब फेल हो चुकी हैं कई सालों से, अब इसमें से आ नहीं रहा उतना, पर आपके पास हैं यदि तो आप लोग जो है इसमें से तैयारी ऑब्जेक्टिव वगैरह की कर सकते हैं। बाकी बुक से तैयारी करिए, दो तीन साल के जो पेपर हैं MP board के उसमें से तैयारी करिएगा। मॉडल पेपर भी जो है वो केवल एक पैटर्न दिया था, उसमें से भी कुछ ऐसा वार्षिक परीक्षा में भी इतना कुछ नहीं आया है, पर आप लोग एक बार देख सकते हैं। बाकी जो है वो पुराने साल के जो पेपर हैं वो आप लोग देख लें और उससे तैयारी करें और अपने टीचर से और गाइडेंस ले लें। कुछ प्रॉब्लम आती है तो मैंने भी इम्पोर्टेंट दिए, वहाँ भी आप समझ सकते हैं। परीक्षा सेंटर स्टूडेंट्स के संख्या के हिसाब से वैसे जिला मुख्यालय रहेगा, जो एक्सीलेंस स्कूल वगैरह या गर्ल्स स्कूल है वहाँ पर आपको सेंटर दिया जाएगा। रोल नंबर आपका यही रहेगा, नया प्रवेश पत्र आपको दे दिया जाएगा सेंटर के साथ परीक्षा के पहले। और retotaling का रिजल्ट भी सात जून तक आ जाएगा। यदि आपने retotaling का फॉर्म भरा है तो उसका रिजल्ट सप्लीमेंट्री परीक्षा के पहले आ जाएगा। यदि आप उसमें पास हो जाते हैं तो सप्लीमेंट्री परीक्षा आपको नहीं देना है, पर यदि आप retotaling में पास नहीं हो पाते हैं तो फिर आप सप्लीमेंट्री का फॉर्म जो है वो एग्जाम के टाइम भी एक दिन पहले तक भर सकते हैं। यह MP board ने रूल बताएं, जिसके बारे में काफ़ी डिटेल मैं पहले भी दे चुका हूँ। तो स्टूडेंट अच्छे से तैयारी करिए, सप्लीमेंट्री से कोई फ़र्क नहीं है, मार्कशीट में स्टार लगता है, कोई उससे सेंस नहीं रहेगा, परसेंटेज काउंट होते हैं। आप लोगों को एक मौका मिला है एक विषय में कक्षा बारहवीं में और दो विषय में दसवीं में, तो एक महीने पर्याप्त हैं तैयारी के लिए। जो कमी रह गई थी ठीक है, किसी कारण बस नहीं हो पाई, अभी मौका है तो मौका देख के चौका मारिए और पास होइए। आगे फिर जो भी प्रॉब्लम्स आती है आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं और चैनल से जुड़े रहिएगा। पुनः निवेदन करूंगा कि सब्सक्राइब करके रखिएगा। Thank you, thank you so much.